बॉर्णिंग स्टूडेंट्स वेल्कम टू ओनलाइन क्लास अव अंडलाइन पब्लिक स्कूल टूडे डेट इस 30 चुलाइ 2020 स्टूडेंट्स टूडेंट्स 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 अवर फिफ्ट चैप्टर ओके आज हम पढ़ेंगे वाट डू बर्ड्स एड मतलब क जो स्ट्रॉंग होते हैं एक सेकेंड पैरोट्स एंड पैरेकेट्स इट हार्ट फ्रूट्स एंड नर्ड और यह बर्ड्स हार्ट फ्रूट्स एंड नर्ड खाते हैं ओके ठर्ड और डर्क लाइक टू इट वाम फ्रॉम दा सॉफ्ट मॉर्ट नियर दा पॉन और जो डर्क पॉन्ट के पास जो गिली मिट्टी होती है उसमें से एक बॉम को खाना पसंद करती है उके बॉम क्या होता है एक टाइप का इंसेप्ट होता है फोर्थ वोल्चर इगल्स और काईट्स फीट और फ्लेश ऑफ अनिमल्स वुल्चर इगल्स और काईट्स होते हैं वो दूसरे इनिमल्स का फ्लेश खाना पसंद करते हैं फ्लेश मतलब की मीड ऑके नेक्स्ट नेस्ट अब नेस्ट क्या होता है तो लाइक और बर्ड्स नीड अहूम टू लीव मतलब की हमारी तरह बर्ड्स को भी रहने के लिए घर चाहिए ऑक वो बर्ड के होम को नेस्ट बोला जाता है ओके दा होम ऑफ बर्ड इस कॉल्ड नेस्ट जो बर्ड होती है उनके घर को नेस्ट बोला जाता है अब नेस्ट की क्यों जरूत पड़ती है फर्स्ट ले एंड हैज एक्स मतलब की एक्स देने के लिए सेकंड प्रोटेक्ट देयर एक्स एंड नेस्लिंग फ्रॉम एनिम नार्ष मतलब की खराब वेदर से जब खराब मुसम होता है तो वो नेस्ट में बच सके इसलिए अब नेक्स्ट नेस्ट ऑफ बर्ड मतलब डिफ्रेंट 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 बर्ड के डिफ्रेंट डिफ्रेंट नेस्ट होते हैं फर्स्ट स्पैरो इत मैक्स इत नेस in house trees or any other protected place इस पैरो जो होती है वो अपना घर कहां बनाती है या तो हमारे घर पे या ट्रीस पे या और एसी जगे जहां protect हो मतलब कि जो safe हो ओके the material it used to make its nest are manly grass, leaves, straw and cotton और जो material ही यूज करती है वो कुण कुण सो होते है ग्राज होती है, leaves होती है, straw होती है और cotton होती है ओके नेक्स से टेलर बर्ड इस नेस्ट विट इस बीग यह जो बर्ड होती है यह अपनी बीग से बीग मतलब कि अपनी चोच से अपने नेस्ट को सिलती है ओके, the material it used to make its nest are thread, wool and vegetable fiber और जो material इसको लगते हैं nest बनाने के लिए वो क्या क्या होते है thread, thread मतलब कि धागा, wool and vegetable fiber ओके, next, vulture, it makes its nest on high tree जो vulture होते हैं वो अपना nest high tree पे, मतलब कि बहुत उचे पेड पर बनाते हैं, ओके, the nest looks like a shallow cup the material it used to make its nest, including sticks and twigs, और जो इनका nest होता है, वो एक shallow cup की तरहे दिखता है मतलब कि वो ज्यादा deep नहीं होता है, ओके, और जो material है यूज करते हैं nest बनाने के लिए वो क्या होती है sticks and twigs, twigs मतलब कि एक टाइप का stem, ओके, next, woodpecker, it makes its nest in tree trunk it uses its chazzle-like beak to make a big hole in a tree trunk, this hole is used as a nest, जो woodpecker होती है वो अपना nest tree के stem पर बनाती है, ओके, ये क्या करती है, एक बड़ा सो hole करते है, अपनी किस की हल्प से, big की हल्प से, beak मतलब कि चोज की हल्प से, एक बड़ा सा hole कर देती है, और उसी को वो nest की तरही यूज करती है, next, next, weaver bird, it uses grass and twigs to make its nest, ये अपने nest बनाने के लिए grass और twigs यूज करती है, twigs मतलब कि stem, the nest is strong and big, और इसका जो nest होता है, वो strong भी होता है, और big, मतलब कि बड़ा भी होता है, the entrance is at the lower end of the nest, और जो इसके nest का entrance होता है, वो नीचे से होता है, जैसे कि आपको इस picture में भी दिख रहा है, picture में आपको दि नेक्स्ट है, migrative birds, कुछ birds क्या होते हैं, ख्राब कंडिशन में एक जगे से दूसरी जगे ट्रेवल करते हैं, उन्हें migrative birds बोलते हैं, some birds like siberian, crane and mallard dog travel long distance to avoid harsh condition to search of food and to reproduce, मतलब कि जैसे कि siberian bird है और mallard bird है, ये दोनों क्या करती है, long distance तक travel करती है, long distance तक travel करती है, किसलिए, एक तो ख्राब कंडिशन उससे बचने के लिए, जो मोसम आता है ख्राब, उससे बचने के लिए, और खाने की तलाश में, इन birds को migrative birds बोला जाता है, और जो woman होता है, जो एक प्लेस से दूसरी प्लेस चेंज करती है, उस process को migration बोला जाता है, Okay students, I hope आपको समझ मा आगया होगा, Thank you